भारत के 10 सबसे अमीर बाबा जिनके पास है अरबों की संपत्ति। नंबर 10, बाबा रामदेव योग गुरु बाबा रामदेव ने पतंजलि आयुर्वेद लिमिटेड की स्थापना की है। इससे पहले साल उन्नीस सौ पंचानवे में उन्होंने दिव्य योग मंदिर की स्थापना की थी। वह देश के प्रसिद्ध योग गुरु माने जाते हैं, जिसने योग को न सिर्फ भारत बल्कि पूरे विश्व में एक अलग पहचान दिलाई है। आज बाबा रामदेव कुल 1600 करोड़ रुपए के मालिक हैं। नंबर 9, बाबा बागेश्वर। पूरे भारत में फेमस हो चुके बाबा बागेश्वर को कौन नहीं जानता। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक धीरेन्द्र शास्त्री बागेश्वर बाबा की नेटवर्थ 9 करोड़ रुपए के आसपास है। हर महीने धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री 4 लाख रुपए तक की कमाई करते हैं। वह रोजाना करीब 8,000 रुपए कमाते हैं। उनकी सालाना कमाई 40 लाख रुपए के आसपास है। नंबर 8, राधे मां ग्लैमरस और विवादित धर्मगुरु। राधे मां मुंबई के बोरीवली में एक शानदार हवेली में रहती हैं। उनके पास जगुआर जैसी कई लग्जरी गाड़ियां हैं। राधे मां की संपत्ति कई करोड़ों में है, जो आज तक सामने नहीं आई है। आपको बता दें कि अमेरिका, कनाडा और जापान में भी राधे मां के आश्रम हैं। नंबर 7, मोरारी बापू। मोरारी बापू देश भर में घूमकर राम कथा सुनाते हैं। पर क्या आपको पता है कि इस कथा वाचन से उन्हें कितनी आमदनी होती है? उनकी सालाना आमदनी करीब 300 करोड़ है। लेकिन आपको बता दें कि मोरारी बापू आज के समय में दिन के लाखों रुपए का दान भी करते हैं। अभी हाल ही में राम मंदिर निर्माण में मोरारी बापू ने 11 करोड़ रुपए का दान किया था। नंबर 6, निर्मल बाबा। निर्मल बाबा की माने तो उनके पास लोगों की हर तरह की समस्याओं का समाधान है। यह अलग बात है कि उनके समाधान थोड़े विचित्र ढंग के होते हैं। हालांकि निर्मल बाबा ने लोगों को समाधान के रूप में गोलगप्पे और समोसे खाने की हिदायत देकर 240 करोड़ रुपए की संपत्ति बटोर ली है। नंबर 4, सदगुरु जग्गी। ईशा फाउंडेशन के संस्थापक सदगुरु जग्गी वासुदेव को कौन नहीं जानता। अपने रमजी स्वभाव से दुनिया भर में प्रख्यात सदगुरु की कुल नेटवर्थ 18 करोड़ रुपए की है। अपने सामाजिक और प्रकृति संरक्षण के कार्य के लिए लोगों को प्रेरित करते हैं। नंबर 3, श्री रविशंकर। श्री रविशंकर देश के सबसे प्रसिद्ध गुरुओं में से एक हैं। उनके दुनिया भर के 150 देशों में 30 करोड़ से ज्यादा फॉलोअर्स हैं। वह कई आयुर्वेदिक दवाओं का बिजनेस करते हैं। वह 1000 करोड़ रुपए से अधिक के मालिक हैं। नंबर 2, आसाराम बापू। आसाराम बापू भी देश के विवादित बाबाओं में से एक हैं। रेप के आरोप में आसाराम को आजीवन कारावास की सजा हुई है। यह फिलहाल राजस्थान के जोधपुर जेल में बंद है। आंकड़े के मुताबिक आसाराम के देश भर में कुल 350 से अधिक आश्रम हैं। आसाराम ट्रस्ट के मुताबिक कुल टर्नओवर 500 करोड़ रुपए की है। वहीं आसाराम कुल 134 मिलियन डॉलर का मालिक है। नंबर 1, सत्य साई बाबा। सत्य साई बाबा के शिष्यों में सचिन तेंदुलकर जैसे बड़े नाम शामिल थे। 2011 में जब बाबा जी की मृत्यु हुई तो इनके कमरे से अंठानवे किलो सोना, 11 करोड़ रुपए की नकदी और 307 किलो चांदी बरामद हुई थी। एक आकलन के मुताबिक सत्य साई बाबा की संपत्ति 40 करोड़ रुपए बताई जाती है।